सरसुकाटनी को लेकर बढ़कागाउं चट्टी में दो पक्षों में हुई जमकर मारपीट घटना में एक पक्ष के बाले स्वर महतों और उनकी पत्नी सरीता कुमारी गंभी रूप से घायल बढ़कागाउं स्वास्त केंज में करवाई गई भरती बहतर इलाज के लिए हजारी बाग सदर अस्पताल किया गया रेफर पीडित बालेश्वर ने बामले में बढ़कागाउं थाना में दिया अवेदन आरोपिय पर की कारवाई की मांग बरकागाउं थाना के समी पिस्तिते चट्टी के पास खेत में सरसो काटने को लेकर दो पक्षों में जम कर मार पिठ हुई जिसमें एक पक्ष के दो लोग गंभी रुप से घायल हो गए जिनका इलाज हजारी बाग सदर स्पताल में चल रहा है घटना के सम्बन में एक पक्ष के बालेश्वर मेहतो ने बताया कि सो मुहर को लगबग 9 बजे वे अपनी पतनी सरीता कुमारी के साथ सरसो की कटाई के लेकर खेत गए उसी क्रम में दूसरे पक्ष के प्रदीप कुमार कमलनात मेहतो जैराम बुद्धिनात मेहतो आदी लाठ ही डंटों के साथ पहुँचे और पतनी और पती दोनों की बेरहमी से पिटाई करने लगे मारपीट की इस घटना में बालेश्वर मेहतो और उनकी पतनी सरीता कुमारी गंभी रूप से घायल हो गये जिन्हें बढ़का गाउं स्वास्ते केंद्र ले जाये गया जहां डॉ के लिए हजारी बाव सदर अस्पताल डेफर कर दिया पुईडित बालेश्वर मेहतों ने बताए कि उनके द्वारा मामने को लेकर बढ़का गाउं थाना में आवेदन देकर आरोपियों पर कारवाई करने की मांग की गई है पर अब तक आरोपियों पर कोई कारवाई नही की गई है हजारी पर डेस की रिपोर्ट